नमस्कार दोस्तों, ईश्वर सदैव आपका भला करे और आपकी झोलियाँ ईश्वर के आशीर्वाद से, उसकी दया से, उसकी रहमतों से हमेशा भरी रहे। तो दोस्तों, आज बात करेंगे 2 जून को पड़ने वाले निर्जला एकादशी व्रत के बारे में। देखिए, जो nirjala ekadashi vrat है वो सभी एकादशी के व्रतों में सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है। यहाँ तक कि ये भी माना जाता है कि यदि आप बाकी एकादशी का व्रत नहीं रख सकते और आप सिर्फ ये एकादशी का एकमात्र निर्जला एकादशी का व्रत रख लेते हैं तो भी आपको संपूर्ण पूरे वर्ष में की जाने वाली दोनों एकादशियाँ जो हर महीने पड़ती हैं, आप उनके सम जितने सारे व्रत आप करते हैं उन सब व्रतों का जो पुण्य का फल है उस एक निर्जला एकादशी के फल के बराबर मिल जाता है। क्योंकि ये व्रत थोड़ा कठिन होता है, इसमें जल का भी ग्रहण नहीं किया जाता है और जैसा कि इसकी कथा में भी बताया गया, जो आपसे आगे मैं बताऊंगी, तो इस व्रत को जो व्यक्ति सच्चे मन से करता है ना, उसको एकादशी व्रत में मिलने वाले समस्त पुण्य प्राप्त होते हैं, सभी प्रकार के कष्टों से उसकी मुक्ति हो जाती है। देखिए, इस दिन कलश का दान करना, खासकर जल से भरे हुए कलश का दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। माना जाता है कि इससे व्रती व्यक्ति की जो जीवन है वो उसकी दीर्घायु होता है और उसके जीवन में सुख सुविधा की कमी नहीं होती। और वैसे भी देखिए, ज्योतिष में भी मानिए तो जल को जीवन भी माना गया है और धन से भी जोड़ा गया है, क्योंकि जो जल होता है वो चंद्रमा से संबंधित होता है और जैसे हम जल का दान करते हैं किसी को, हमारा चंद्रमा मजबूत होता है और भगवान जो विष्णु हैं उनके अंदर तो समस्त सोलह कलाओं का वास है, जिसके रूप में कृष्ण भगवान इस धरती पे अवतरित हुए थे। तो आप समझ सकते हैं कि चंद्रमा को मजबूत करने के लिए इस एकादशी पे यदि आप निर्जला एकादशी का व्रत रखते हैं और किसी ज़रूरतमंद को जल का, अनाज का दान करते हैं, आपको बहुत ज़्यादा धन लाभ भी मिलेगा और आपकी आयु में भी बढ़ोतरी होगी और साथ ही साथ आपको एक पुण्य कमाने का मौका भी मिलेगा। तो देखिए, इस दिन जो निर्जला एकादशी का जो मुहूर्त है वो चूँकि एकादशी जो तिथि है वो एक जून को दोपहर दो बजकर सत्तावन मिनट से ही प्रारंभ हो जाएगी, लेकिन चूँकि हमारे देश में जो भी व्रत त्यौहार मनाया जाता है, जब सूर्योदय के समय वो तिथि होती है तभी मनाई जाती है। चूँकि इस दिन जो सूर्योदय के समय जो तिथि हमारी रहेगी वो एकादशी रहेगी अगले दिन दो जून को, जो कि बारह बजकर चार मिनट दोपहर तक रहेगी। तो एकादशी का व्रत, जो निर्जला एकादशी का व्रत है, वो दो june 2020 को ही मनाया जाएगा। इसका जो पारण का समय होगा वो अगले दिन पाँच बजकर तेईस मिनट सुबह से लेकर आठ बजकर आठ मिनट सुबह तक रहेगा। देखिए, इस दिन सुबह स्नान ध्यान करके व्रती व्यक्ति को चाहिए कि सबसे पहले वो भगवान विष्णु का या भगवान विष्णु के विभिन्न रूपों का नाम ले। साथ ही साथ आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जप करें। इस मंत्र को स्वयं नारद मुनि ने भक्त प्रहलाद को दिया था। देखिए, वैसे भी हिंदू पंचांग के अनुसार वर्ष में 26 एकादशियाँ आती हैं और जब अधिक मास होता है तो उस दिन, उस वर्ष जो एकादशी की संख्या होती है वो 25 या 26 भी हो जाती है। लेकिन जो निर्जला एकादशी का व्रत है ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। माना जाता है कि नारद जी चूँकि भगवान विष्णु के सबसे बड़े भक्त हैं और उनको भगवत प्रेम और भगवत कृपा भी nirjala ekadashi vrat के करने से ही प्राप्त हुई थी, तो यह सभी एकादशी व्रतों में सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ मानी जाती है। अब देखिए, हम सबसे पहले इसकी कथा का स्मरण करेंगे और उसके बाद हम आ, कैसे इस व्रत को करना है, इसमें कैसे पारण करना है और क्या-क्या नियमों का पालन करना है, ये उसके बाद जानने का प्रयास करेंगे। तो देखिए, पौराणिक मान्यताओं के अनुसार महाभारत काल के समय nirjala ekadashi vrat की एक कथा मिलती है जो इस प्रकार है कि पांडवों को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष प्राप्ति के लिए महर्षि वेदव्यास ने एकादशी व्रत का संकल्प कराया। अब माता कुंती और द्रौपदी सहित सभी एकादशी का व्रत रखते थे, लेकिन चूंकि भीम जो कि गदा चलाने और खाना खाने के मामले में काफ़ी प्रसिद्ध थे, कहने का मतलब है कि भीम जी का जो शरीर था वो विशालकाय था, वो ताकतवर थे, लेकिन एक कमी थी कि वो भूख को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। उनकी भूख बर्दाश्त के बाहर होती थी और इसके लिए तो महीने में उन, उनके द्वारा दो उपवास रखना बहुत ही ज़्यादा कठिन हो जाता था। जब पूरे परिवार का उन पर व्रत के लिए दबाव पड़ने लगा तो उन्होंने इसके लिए एक युक्ति सोची और वो इसकी युक्ति सोचते सोचते कि उन्हें भूखा भी ना रहना पड़े और उपवास का भी उनको पुण्य मिल जाए और उनके उदर पे आई विपत्ति का समाधान भी हो सके, तो उन्होंने महर्षि वेदव्यास के पास जाकर पूछा। भीम के पूछने पर उन्होंने कहा कि मेरे आ, कि आपके परिवार के तो जितने सदस्य हैं वो एकादशी का व्रत रखते हैं और वो लोग यदि आप पे दबाव बना रहे हैं क्योंकि आपके लिए ये एकादशी का व्रत रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन भीम कहते हैं कि मैं धर्म, कर्म, पूजा पाठ, दान आदि कर सकता हूँ, लेकिन उपवास रखना मेरी सामर्थ्य की बात नहीं है। मेरे पेट के अंदर व्रक नाम जठराग्नि है, जिसे शांत करने के लिए मुझे अत्यधिक भोजन की आवश्यकता होती है, अतः मैं भोजन के बिना नहीं रह सकता। तब व्यास जी ने कहा कि भीम, यदि तुम स्वर्ग और नरक में यकीन रखते हो तो तुम्हारे लिए भी यह व्रत करना आवश्यक है। अब इस बात पे भीम की चिंता बढ़ गई और उन्होंने व्यास जी से कहा कि हे महर्षि, कोई ऐसा उपवास बताने की कृपा करें जिसे साल में एक बार रखने पर ही मोक्ष की प्राप्ति हो जाए। इस पर महर्षि वेद व्यास ने गदाधारी भीम को कहा कि हे वत्स, यह उपवास है तो बड़ा ही कठिन, लेकिन इसे रखने से तुम्हें सभी एकादशियों के उपवास का पुण्य फल प्राप्त हो जाएगा। उन्होंने कहा कि इस उपवास के पुण्य के बारे में स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने मुझे बताया है कि तुम ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का उपवास करो। इसमें आचमन व स्नान के अलावा जल भी ग्रहण नहीं किया जा सकता। अतः एकादशी की तिथि पे निर्जला उपवास रखकर भगवान केशव यानी श्री हरि का पूजन करना और अगले दिन स्नान आदि कर ब्राह्मण को या किसी गरीब को दान दक्षिणा देकर भोजन करवाकर यदि आपने स्वयं भोजन करना, इस प्रकार तुम्हें केवल एक दिन के उपवास से ही साल भर के उपवास जितना पुण्य मिल जाएगा। महर्षि वेद व्यास के बताने पे भीम ने भी वही उपवास रखा और उस उपवास के रखने की वजह से उनको भी मोक्ष की प्राप्ति हुई। भीम द्वारा उपवास रखे जाने के कारण ही निर्जला एकादशी को भीमसेनी एकादशी भी कहा जाता है। चूँकि सभी पांडवों ने इस दिन उपवास रखा तो इसलिए इसे पांडव एकादशी भी कहा जाता है। देखिए, nirjala ekadashi vrat थोड़ा कठिन होता है। जैसा कि महर्षि वेद व्यास ने बताया था कि इस दिन व्रती व्यक्ति को बिना जल के व्रत को करना होता है। इसके अलावा इसमें पानी का एक घूंट भी लेने की मनाही होती है। देखिए, लेकिन जो लोग बहुत ही ज़्यादा बीमार हैं या वृद्ध हैं या उनकी कोई दवाई चल रही है, वो ईश्वर का स्मरण करके जल ले लें, लेकिन इस व्रत को या तो आप ना करें या आप यदि इस व्रत को कर रहे हैं और आपकी तबीयत खराब है तो आप थोड़ा जल एक समय ले सकते हैं। इसके अलावा इस व्रत को अगले दिन अर्थात द्वादशी के दिन सूर्योदय के बाद ही खोला जाता है, जिसके मुहूर्त के बारे में मैंने आपको वीडियो के प्रारंभ में भी बता दिया था। चूँकि यह लंबा समय होता है तो कृपया करके बीमार व्यक्ति, रोगी व्यक्ति इस व्रत को ना करें, वो श्रेयस्कर होगा।
इसके अलावा इस व्रत की करने की कुछ विधियां भी हैं, जैसे कि निर्जला एकादशी का सबसे श्रेष्ठ विधि यही है कि आपको एक तो जल का ग्रहण नहीं करना है और दूसरा सुबह स्नान के बाद आपको भगवान से प्रार्थना करनी है संकल्प के साथ कि हे भगवान, मुझे इस व्रत को करने का मैं संकल्प लेता हूँ या लेती हूँ और आप मेरी इसमें सहायता करना, क्योंकि ये जो व्रत रखा जाता है ये भारत का जो ये समय होता है सबसे ज़्यादा ग्रीष्मकाल का समय होता है। तो देखिए, ये व्रत रखना निश्चित रूप से अपने आप में कठिन होता है और कहा जाता है कि यदि आप व्रत करने से पहले भगवान से प्रार्थना करते हैं या संकल्प लेते हैं तो भगवान आपकी सहायता उस व्रत को पूर्ण करने में करते हैं। आपको अगले दिन अर्थात द्वादशी के सूर्योदय तक अन्न और जल का त्याग करना है। आप इस दिन कोशिश करें अन्न का, वस्त्र का या जूतों का दान अपनी क्षमता अनुसार कर सकते हैं। अगले दिन, व्रत के अगले दिन आप जल से भरे घड़े को, कलश को या पीने के पानी को आप दान करें। इसके अलावा आप इस दिन ब्राह्मणों को अथवा गरीब कन्याओं को, ज़रूरतमंद को मीठा या दक्षिणे का दान भी, दक्षिणा का दान भी कर सकते हैं, अर्थात कुछ पैसे भी दे सकते हैं। वैसे सबसे अच्छा दान होता है अन्न का और जल का दान। इसके अलावा इस दिन पूरे दिन आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें, पुरुष सूक्त का पाठ कर सकते हैं, आप नारायण कवच का पाठ कर सकते हैं। इसके अलावा आप भागवत कथा का भी स्मरण कर सकते हैं। ये बहुत ही पुण्यदायी दिन होता है। इस दिन किए गए जप का, पूजा पाठ का बहुत ही ज़्यादा आपको फल प्राप्त होगा। द्वादशी के सूर्योदय के बाद विधि पूर्वक आप अगले दिन किसी ब्राह्मण को या किसी बालिका को आप कुछ खाने का सामान अवश्य ध्यान दे दें। इसके अलावा जल का दान जरूर करें और गलती से भी आप स्नान व आचमन के अलावा जल बिल्कुल भी ग्रहण ना करें। तो इस तरह से यदि आप इस संपूर्ण विधि के साथ यदि आप एकादशी का व्रत रखते हैं तो निश्चित रूप से आपको व्रत के समस्त पुण्यों का फल प्राप्त होगा और आपको संपूर्ण एकादशी के बराबर, इस एक एकादशी व्रत को करने के बराबर पुण्य आपको इस एक एकादशी से ही मिल जाएगा। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आपको हमारी आज की दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी रोचक जानकारियों के लिए कृपया आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।